आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आपको ब्यूटी ब्लेंडर को किस तरह से यूज़ करना है, ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ करने का सही तरीका कौन सा है। आप सभी का वेलकम है मेरे channel jeewan beauty tips vlogs में। सबसे पहले आपको लेना है ब्यूटी ब्लेंडर। अब आपको लेना है एक बाउल, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कीजिए और अब आपको ब्यूटी ब्लेंडर को इस पानी में डिप करके पाँच मिनट के लिए रखना है। जब भी आपको अपने चेहरे पर फाउंडेशन लगाना है, बीबी क्रीम लगानी है या फिर आप कोई भी क्रीम कॉम्प्लेक्शन को इक्वल करने के लिए यूज़ कर रहे हो, उससे पाँच से दस मिनट पहले आपको ब्यूटी ब्लेंडर को इस तरह से पानी में डिप करके रख देना है और पाँच से दस मिनट के बाद आपको इसे स्क्वीज़ कर लेना है, जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं। इस तरह करने से आपका जितना भी पानी है वो सारा निकल जाएगा और आपका ब्यूटी ब्लेंडर तैयार हो जाएगा आपके चेहरे पर इस्तेमाल करने के लिए। अगर आप कोई भी क्रीम फाउंडेशन ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से लगाते हो तो आज की वीडियो आपके लिए है। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, नीचे लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करना। नेक्स्ट हमारा ब्यूटी ब्लेंडर हो चुका है रेडी। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है अपना फाउंडेशन। आप जो भी किसी भी कंपनी का फाउंडेशन यूज़ करते हो आपको वो फाउंडेशन ले लेना है। मैं यहाँ पर फाउंडेशन प्लस कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। आपको इसे लगाना कैसे है वो भी ध्यान से देखिएगा। आपको इसे डॉट डॉट कर कर अपने फुल फेस पर अप्लाई करना है। अगर आप कोई भी फाउंडेशन अपने हाथों से लगाते हो या फिर ब्रश की हेल्प से लगाते हो तो आपके फेस पर इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आती जितनी कि आप ब्यूटी ब्लेंडर के इस्तेमाल से आपके चेहरे पर आने वाली है। अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर के इस्तेमाल से अपने फेस पर कोई भी फाउंडेशन अप्लाई करते हो तो आपके चेहरे पर नेचुरल ग्लो देखने को मिलता है। ऐसा नहीं लगेगा कि आपका फेस केकी है। कईयों का ऐसा होता है कि चेहरे पर मोस्टली कंप्लेन्स आती हैं। मेरे मोस्टली व्यूवर्स ये कहते हैं कि दी हम जब भी कोई फाउंडेशन अप्लाई करते हैं तो हमारा चेहरा काला दिखाई देने लगता है। तो डियर आज से आप इस तरह से ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल कीजिए, आपका चेहरे का मेकअप कभी भी काला नहीं पड़ेगा। अगर आप फाउंडेशन लगाने के बाद जो चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो अपने फेस पर लगा लेते हो तो आपके फेस पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। तो दोस्तों आपको इस तरह से डॉट डॉट कर कर अपने फुल फेस पर फाउंडेशन अप्लाई करना है और इस तरह से धीरे धीरे कर कर उसे फुल कवरेज देते हुए एकदम से आपको इस तरह टैप टैप करते हुए अपने फेस पर लगा लेना है। नेक्स्ट आपको जो चीज़ करनी है उसका भी आप ध्यान दीजिए। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपको फाउंडेशन या कोई भी क्रीम अप्लाई करने से पहले, मेकअप करने से पहले अपने फेस पर आइस की मसाज करनी है, यानी कि बर्फ़ की मसाज करनी है। आप एक आइस क्यूब लेकर कॉटन के हैंकी में लपेट लीजिए और उसे अपने फुल फेस की दो से तीन मिनट मसाज कीजिए और उसके बाद ही अपने चेहरे पर कोई भी फाउंडेशन अप्लाई कीजिए। ऐसा करने से आपके चेहरे पर पसीना बहुत कम आएगा और आपका चेहरा काला भी नहीं दिखाई देगा। अगर आपका चेहरा ड्राई है तो आपको क्या करना है, आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र फेस वॉश करने के बाद पहले अप्लाई कर लेना है और उसके बाद ही आप अपने फेस पर बेस अप्लाई कीजिए, फाउंडेशन अप्लाई कीजिए। डियर, फाउंडेशन अप्लाई करने से पहले आपको सबसे पहले अपने फेस को क्लीन करना है। उसके बाद मैंने एलोवेरा जेल लगाई थी और उसके बाद मैंने आपको फाउंडेशन अप्लाई करके दिखाया है। नेक्स्ट जो चीज़ अप्लाई करेंगे हम वो है कॉम्पैक्ट पाउडर। मैं यहाँ पर लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आपको इस तरह से फाउंडेशन लगाने के बाद अपने फुल फेस पर पाउडर से फाउंडेशन को सेट कर लेना है। आप देख सकते हैं कि मेरे रूम में थोड़ी सी लाइट की प्रॉब्लम है, लाइट ब्लिंक कर रही है, कभी लाइट ज़्यादा आ रही है कभी कम, तो इसलिए मैं आपको सॉरी बोलती हूँ फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लग रही है, यूज़फुल लग रही है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक जरूर करिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक कीजिए और ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए। बाजू में छोटा सा बेल बटन होगा, इसे जरूर प्रेस कर लेना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ब्यूटी ब्लेंडर चाहे किसी भी ब्रांड का हो, किसी भी कंपनी का हो, बस आपको उसे इस्तेमाल करने का सही तरीका पता होने चाहिए। जिस तरह से मैंने आपको बताया है कि ब्यूटी ब्लेंडर कैसे यूज़ करना है, आज से आप इसी तरीके से इसे यूज़ कीजिए। तो मिलती हैं मेरी नेक्स्ट और यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.